मनोजीत मंडल जी, ये बताइए, जिस तरह की ताकत बीजेपी यहां झोंकती हुई दिखाई दे रही है, जेपी नड्डा के एक के बाद एक तूफानी दौरे हो रहे हैं, अमित शाह वहां लगातार पहुंच रहे हैं, पूरी नजरें वहां टिकाए बैठे हैं, आप कैसे इस चुनौती का सामना करने पड़े करेंगे? क्योंकि एक तरफ आपके तो अंदर पार्टी के भीतर लड़ाई दिखाई दे रही है।
नहीं देखिए, इस तरह का कम्युनल पॉलिटिक्स जो साहब अभी तो कहा, अभी अभी आपने दिखाया कि पांच अगस्त को क्यों लॉकडाउन हुआ था, इस तरह का कोई अगर आप बर्ताव आप दिखाओगे तो मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूँ कि जो शिक्षित है, यहाँ का जो एजुकेटेड बंगाली मिडिल क्लास है, ये लोग बीजेपी के साथ नहीं जाएंगे, ये हमको पता है। और इसीलिए आप अगर पार्लियामेंट्री इलेक्शन में भी देखोगे तो कलकत्ता और आसपास के इलाका में उनको एक भी सीट नहीं मिला, इसीलिए इस कम्युनल पॉलिटिक्स के वजह से। और इन लोगों आप जितना ये करेंगे, इन लोगों TMC के लिए उतना ही अच्छा है। TMC के पास राजनीति है, राजनीति है विकास की राजनीति, और जो विकास ममता जी के अंदर हुई है आज तक, ये हाँ बिल्कुल
मेरा सवाल मनोजीत जी, मनोजीत दा, सवाल आपसे मेरा ये है कि पार्टी के भीतर जो अंदरूनी लड़ाई चल रही है, जो अलग अलग गुट बने हुए दिखाई दे रहे हैं, जब तक आप उस चुनौती से निपट नहीं पाएंगे, आप सामने वाले दुश्मन से कैसे निपटेंगे?
नहीं, इसमें नहीं नहीं ये ये पार्टी के भीतर दे अच्छा अच्छा जवाब जवाब दे, हाँ हाँ बिल्कुल जवाब देता हूँ। पार्टी के भीतर अगर कोई अंदरूनी लड़ाई है तो बीजेपी को बीजेपी को इतना उत्फुल्ल क्यों हो गया है, वो इतना खुश क्यों दिखते हैं हर जगह? वो एकदम पूरा इसे कहते हैं ना, नहीं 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 नहीं
वो शुभेंदु अधिकारी जो आंदोलन में Mamta Banerjee के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चल रहे थे, उनकी नाराजगी इतने बड़े मंच पर अगर सामने आ गई,
तो क्या प्रॉब्लम है? हो सकते है आगे इलेक्शन के पांच महीने पहले आप अगर ये इस तरह का इस तरह का बात कहोगे तो लोग कौन कहेगा अरे पूरा पूरा मक्खन तो खा लिया आठ नौ सालों से, आप अगर जाना है तो जाओ, हम क्या कर सकते हैं। लेकिन लोगों को पता है, जनता जानती है ये लोग क्यों जा रहे हैं। ये लोग जा रहे हैं उन खुद के एम्बिशन के लिए। उन उन जो जिसके बारे में आप बात कर रहे थे मैडम, उनके पास पच्चीस से ज्यादा उनके पास पोस्ट थे, तीन मिनिस्ट्री थे, उसके बावजूद उनको लगता है कि हमको कुछ नहीं मिला, तो ये good luck to him, that's all I can say.
नाराजगी तो अभिषेक Banerjee से है ना,
नहीं नहीं नाराजी कि, किसी किसी के वो अभिषेक बनर्जी बच्चा है, वो बिल्कुल अभी तो बच्चा, मैं आपको सीधा सीधा कहता हूँ बच्चा है, पैंतीस साल का वो बच्चा है, बिल्कुल मैं कहता हूँ।
तो उनके पास इतनी ताकत और इतनी इतनी पावर्स कैसे है उनके पास? उनका प्रभाव इतना ज्यादा क्यों है अगर बच्चे हैं तो?
पावर कोई कोई पावर नहीं उनके पास। पावर पावर बंगाल में पावर है जनता के पास। हम लोग ये पावर, देखिए देखिए इस तरह का जो बात करते हैं ना बीजेपी, पावर वार मिशन, इस तरह का बात बंगाल में हम नहीं करते।
आप ही के पार्टी के लोग शिकायत कर रहे हैं ना गुटबाजी की।
हम सेवा करते हैं जनता की, जिस तरह से ममता भी कर रहे हैं पिछले नौ दस सालों में, ये सेवा है।
अच्छा, हम्म,
लेकिन बीजेपी का आप लैंग्वेज देखिए, चाहे स्टूडियो में देखिए, अभी वो मेरे दोस्त है संदीप जी, वो क्या कह रहे थे, एक ही नैरेटिव वो चलाते हैं। अरे पुरोहित को भी मिल रहा है, ब्राह्मण लोगों को भी मिल रहा है मंदिर के, आपको पता नहीं है, आप आपको पता नहीं है, उन लोगों को भी पैसा मिल रहा है, ये आपको पता
ठीक है, प्रेम शुक्ला जी जवाब दीजिए। चलिए अब सुन लेते हैं, प्रेम शुक्ला जी जवाब दीजिए।
जी मीनाक्षी जी, जो लोग अम, जो लोग अम्फान के तूफान में भी भ्रष्टाचार करते हो, जो लगातार राजनीतिक हिंसा के अतिरिक्त जिनकी कोई उपलब्धि नहीं हो और जिनकी अपनी पार्टी में सिर्फ उठौवल चल रही हो,
होना चाहिए ना। आप झूठ फैलाते हो, आप राजनीति करो, विकास की राजनीति करो।
आ रही हूं संगीत जी।
जिन्होंने नंदीग्राम और सिंगूर जैसे आंदोलनों को खड़ा करके तृणमूल कांग्रेस पार्टी को सत्ता में बैठाने योग्य किया, ऐसे अगर शुभेंदु अधिकारी जैसे उनके नेता भी यदि Mamta Banerjee की तानाशाही से, भाई भतीजावाद से और भ्रष्टाचार से, आ, उनकी आकंठ डूबी पार्टी से त्रस्त होकर पार्टी छोड़ रहे हो, उसके बाद भी उनको ही दोष देने की अगर इनकी प्रवृत्ति हो, और जो सांप्रदायिकता पर आमादा हो कि आप ईद के समय जो है लॉकडाउन हटा लें और राम मंदिर का जैसे निर्माण की बात हो वैसे ही आप कहते हैं कि लॉकडाउन लगा दें, तो जिनके कृत्यों में सांप्रदायिकता हो, जो दुर्गा पूजा पर प्रतिबंध लगाते हो और मुहर्रमी लोगों से अनुमति मांगकर ही
नहीं लेकिन नहीं प्रेम शुक्ला जी, लेकिन जेपी नड्डा साहब भी जब वहां जाते हैं, ठीक है, लेकिन प्रेम शुक्ला जी जब जेपी नड्डा साहब भी वहां जाते हैं,
आपके
दुर्गा पूजा
सुन लीजिए एक बात प्रेम शुक्ला जी,
पास दूसरा
होगी, इस तरह का जिनका निर्णय हो,
तो वहां जाकर सी ए ए की याद दिलाते
राजनीति
उनके विरुद्ध तो
हैं।
नहीं है बंगाल में।
बंगाल की जनता जागृत है।
प्रेम शुक्ला जी, जेपी नड्डा
रेप आप
जी
साहब जब जाते
हिंदू
मीनाक्षी जी,
हैं बंगाल में तो वहां जाकर उनको सी ए ए
मुसलमान करते हो,
जी
की याद क्यों दिलानी पड़ती है कि हम लागू करेंगे? वो तो मालूम है जनता को, कानून बन चुका है, लेकिन अगर याद दिलाते हैं तो कहीं ना कहीं ध्रुवीकरण की
नहीं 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 इसलिए याद दिलानी पड़ती है
इसके बारे में बोलना चाहता हूँ, इसके बारे में।
एक कोशिश होती है ना।
नहीं इसलिए याद दिलानी पड़ती है कि हम शरणार्थी और घुसपैठिए में अंतर करने की बात बंगाल की जनता के सामने रख रहे हैं।
कानून आपने बना दिया ना, केंद्र में आपकी सरकार है, कानून बन गया, वो तो आपने अपनी प्रतिबद्धता दिखा दी। पर अगर आप सुनिए ना प्रेम शुक्ला जी, लेकिन अगर वहां पर बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जाकर ये बोलते हैं, अगर बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ये जाकर बोलते हैं कि हम भूलने नहीं देंगे आपको, सी ए ए कानून आया, तो क्या ये ध्रुवीकरण की कोशिश नहीं है?
बंगाल में रोहिंग्या को रोहिंग्या को बसाने का षड्यंत्र रचा, इन्होंने बांग्ला बंगाल को बांग्लादेश बनाने का षड्यंत्र रचा, ऐसे बंगाल को बांग्लादेश बनाने का जिनका सपना है, उनके सपनों को चकनाचूर करने के लिए किस तरह से हम संवैधानिक और लोकतांत्रिक प्रावधानों के माध्यम से बंगाल की जनता को न्याय सुनिश्चित करेंगे, इसलिए हम याद दिलाते हैं।
प्रेम शुक्ला जी, प्रेम शुक्ला जी, मैं ये पूछ रही हूं, विकास का मुद्दा पीछे क्यों छूट जाता है? रैलियों में तो फिर वही बयान आते हैं ना जो ध्रुवीकरण करते हैं जमीन पर।
नहीं, हम विकास नहीं, विकास के मुद्दे पर भी हम पूरी तरह से खड़े हैं ना भाई। विकास को रोक कौन रहा है? अगर पीएम पीएम के किसानों के सम्मान निधि का धन अगर किसानों के खाते में बंगाल में नहीं पहुंच रहा है तो ये किसका दोष है भाई?
हम्म,
बंगाल के लोगों को, बंगाल के किसानों को किसान सम्मान निधि की योजना का लाभ पहुंचे, आयुष्मान का लाभ पहुंचे, वहां के सामान्य जनों को जो है जो केंद्रीय योजनाएं हैं उनके लाभों से वंचित करने का दुष्कर्म रचने वाली Mamta Banerjee का पर्दाफाश करना, यह तो हमारा राजनीतिक दायित्व है ना।
ठीक है।
नमस्कार, मैं हूं अंजना ओम कश्यप। हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए Aaj Tak, और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।